नमस्कार दोस्तों स्वागे था आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अब्जेक्टिव सेंटर पर जैसे कि यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे हमारा आल इंडिया ट्रेड ट्रेश्ट द्वाजर पीस कंपूटर बेस्ट जो हुआ था आइटी आइ मसीनिस् पर यहां पर जो समय प्रोवाइट किया गया था वह दो घंटे का समय आपको दिया गया था यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह सब पुछे बाकि किस तरह से पूछे गया थे पेपर में आए हम लोग देख लेते हैं तो यहां पर देखिए यहां पर आपको सेरियल आउटसाइड अपदा हैड हैड है काश्टिंग यानि कि मुखी स्पिंडल और आउटसाइड है इस्टाग काश्टिंग के लिए काउज से कि लिए लगाया जाता है इस स्पिंडल गी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ठीक अब देखिए दूसरा कोशन है what is the name of the part X यहां पर जो चिन्नित भाग है यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां वाला यहां पर देखिए जो यह से चिन्नित भाग है यह हमारा कहलाता है कि लन्थ बीट्विन सेंटर ठेक्थ यहां पर इसके और इसके बीच के जो दूरी है यह हमारा føंटर कहलाता है कि कहलाता है ठैश्म यह केंदर केए फ्लेल है यहां कराute रहें संकु पुली हेड इस्टाक का कौन सा हिस्सा इस्पिंडल गति को कम करने के लिए लगा हुआ है यह जो लगा रहता हो रहता है बैक गियर यूनिट तो बैक गियर यूनिट यहां पर आप सो नंबर डिक करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा कोशन है वाट इस दा नेम आप दा नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा पांच भाहे विच पाट अब तब अपड़नियर बेवल प्रोटेक्टर इज है विग पैरलल ग्रू इंध सेंटर यानि की भर नियर बेवल प्रोटेक्टर के किसवाग के अमाध्ध हुन आंतर दर आली है यह हमारा रहता है तो आप स आपसो नंबर भी यहां पर करेक्ट हो जाएगा साथमा कोशन यहां पर कि वाट टाइप आफ इस्टेंडर्ड टेपर यूजड और एक्स्टर्नल टेपर आफ लेथ स्पिंडल नोज खराद स्पिंडल नाक के बारी संक उपर किस प्रकार के मानक संकू का उप्यों किया जाता है इसके लिए किया जाता है मौर्स टेपर अगला आठमा कोश्टन की हुआप इस दा इंक्लूडड एंगल आप में अक्मी थ्रेड में जो समलित याने की या इंक्लूडड एंगल होता वह कितना होता है यह होता है 29 डिगरी नौबा कोश्टन है यहां पर वार्ट इस बेस पिछ लाइन संपर की पिछ लाइन पर है अब देखिए तस नंबर कोशन है विच इस दा लेस इक्सपेंसिव लेस पलूटेड एंड एनर्जी सेविंग वेस्ट डिस्पोजल मेथड यान की कम खर्चीला कम परदूसित और उर्जा की बच्चत अपसिष्ट निप्टान क्या है यह कहलता हम रशाइडर ट्वेस्टल मंघ्र हमासे इस यह महलता है यह क्या कहलता है यह कहलता हमारा बोडि को में क söर तेले नंबर कोस्ट है वात इस डवात सिंँमुन-1 और इवलड फॉर्ज्ज वह पात होता है मैं अधिक्तिम पर्सेंट कितना होता है यह होता है आपित बर संट यह आनि कि फिर संट तक रहता है और झाय आणि है जोसीदें को सहारा देना यह वर्केस को सहारा देने पर सॉले नंबर सेब्टिन कोन सेब्द एक ड्रिल की आकार के अंत का नाम क्या है उसका नाम होता पॉइंट पॉइंट यहां पर आप से नंबर सी करेक्ट हो जाएगा सतरे नंबर का कोश्चन है वाट इज दा फंडामेंटल डेविएशन आप डाइमेंशन फाइट टॉन्टी फाइफ एच सेवन आयाम फाइट टॉन्टी फाइफ एच सेवन का मुलभूत विचलन क्या है मुलभूत विचलन जो होगा वह आपका वी यानिकी कैप्टल एच होगा यहां पर देखिए अठारे नंबर का कोश्चन है वाट इज दस से आप दर निडिल फाइल सूइब फाइल का आकार क्या है तो यह जो आकार है यह कालात हमारा नाइफ एज यानिकी चाकू की धार दानिए चाकू की हाफ पर दानिए यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइफ एज अब देखिए 19 नंबर कोश्चन है वाट इस दानेम आप दा ग्रेजुएशन आंदा बीम आप वर्नियर कैलिपर एक वर्नियर कैलिपर के बीम पर ग्रेजुएशन का नाम क्या है तो य आप से करके किस नंबर कोशन है किस प्रकार की मीलिंग कटर में परिधी परदात होते हैं और कटे हुए किनारे को संक्वाकार सताय पर रखा जाता है यह काला तापको एंगुलर मीलिंग कटर यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि 12 अबर को से नश्यमजा मीलिंग अटेच्चमेंट मीलिंग लगाओ का नाम क्या है इसका नाम है यूनिवर्सल इसपायल अटेच्मефल सब्सक्राइब यहां यहां पर यह हुगा है आपका शेजो कुलگ की तर्यूप सिली यहां पर रैक मीलिग अटेश्मेंट यहां kup नंबर लगा हुगा यहां पर देख सकते हैं यह एक कि सब्सक्राइब करते हैं यह जो टेबल करते हैं कालम यानि की अस्तम यहां पर करेक्ट आंसर रुजए आपसा नंबर सी 24 नंबर का कोश्चन है फिच मी मसीनिंग प्रासेस दा मसीनिंग आप दा वर्टिकल फ्लैट सर्फेस परपंडिक लोड टूट आपसा नंबर भी करेक्ट हो जाएगा सब्सक्राइब आप से नमबर भी करेक्ट हो जाएगा पचीस नमबर कोशन है वाट प्रापरटी आप दा मेटल्स इमपार्ट्स एबिलेटी टू इस्टेंड साक लोड धात को कौन से संपत्ति इस्टेंड साक लोड के साथ छमता प्रदान करती है यह रहता हमारा टफनेस य सब्सक्राइब करेंड साफ्ट इस नमबर कोशन है विच वन आप दा फालूइंग इज ए फिजकल प्रापरटी आफ मेटल निमन में से कौन से धावत की भावतिक संपत्ति है यह रहता हमारा वेट वेट जो होता है यह धावतिक संपत्ति होती है बाकि यह सब जो है ड़क सब्सक्राइब क्या है यह जो टेपर है यह हमारा कहलाता है बिग डायमीटर यह बिग डायमीटर यह रहता है इसमाल डायमीटर 29 नमबर कोशन है विच आप दा फालूइंग थ्रेड इज यूजड इन और डिनरी बोल्ट एंड नट निम्न में से कौन सा धागा साधरन बोल्ट और नट में उपियों किया जाता है तो रहता हमारा वी थ्रेड नहीं कि वी धागा तीस नमबर कोशन है वाट इस दा नेम फ्लैंक यानिकी दिशा अब देखिए 31 नमबर कोशन है विच मेथड आप टेपर टर्निंग कैन बी हेल्ड आइदर इन चक और बिट्विन सेंटर संक मोड की किस विधी को या तो चक या केंद्रों के बीच रखा जा सकता है तो रहता हमारा टेपर टर्निंग अटेच्में अब देखिए आप 32 नमबर कोशन है विच नेचूरल अब्रेसिव यूजट टू मेक ग्राइंड इस्टोन पत्थरों को बनाने के लिए किस प्राकृतिक आप घरसक का उप्यों किया जाता है उसके लिए किया जाता है सेंड इस्टोन यानिक रेत का पत्थर यूज किया ज किन अब देखिए चौनर कोशन है वर्ट टाइप अपसरफेस व्रीच यज प्रडेस इस प्रोडिच बाइंटर लेंटर कंगर ग्राइंड इंटरिक बेलनाकार प्शने के अह से किस तरह की सताय के निर्माण होता है तो ने डिनोट्स बाइक कैपिटल एच इंदा एसिक्स्टी एच फाइप वी एट मेंसेंड मार्किंग सिस्टेम आपके ग्रांडिंग वी इस साथ एच पांच वी आठ में एच से क्या संकेत मिलता है यह जो रहता है यह हमारा ग्रेट को बताता है चाहतिस नमर कोशन है काल्कुलेट दा इस्पिंडल स्पीड और पीम इपड़ डाइमीटर आप विल इज थ्री हंड़ेट एम्म यानि कि इसमाली कमान दिया गया एंड़ सार्फेस स्पीड इज ट्वंटिफाइप मीटर परति सेकेंड यह हमारा वी कमान दिया है तो धूरी आरपीम की करने करें या पाहिया का भ्यास 300 mm है सता की गती जो है 25 सेकेंड है तो क्या होगा यहां पर आपका पंदरेश वबान बहां जाएगा अपका तेल की संपत्ति क्या है जो धातु पर एक तैली ये तवचा छोड़ती है यह रहता है हमारा और लेनेस यानिकि चटुकारिता 39 नमबर कोश्चन है यह जो आपको फिगर में क्लैम्पिंग दिख रहा है यह कौन से क्लैम्पिंग है यह जो फिगर है यह हमारा कहला था टॉइ डग एंड पॉपट्स यानिकि पैर की अंगली कुट्टे और पॉपट्स आप तो नमबर भी करेक्ट होगा चालिस नमबर कोश्चन है विच डायरेक्शन डटेवल अफ सलाटर इज मूब्ड टू अचीव क्रास मॉमेंट क्रास अंदोलन को प्राप्ट करने के लिए सलाटर की तालिका किस दिसा में चलती है तो यह जो रहता है यह चलता है यह चलता है पैरलल टूदा कालम फेस अस्तम बचहरे के समना अंतर चलती है इकतालिस नंबर कोशन है वाट अर्फंडामेंटल यूनित मुलभूत इकाई एकांस ही है तो देखे जो मुलभूत इकाई आया है वेलन्थ मास और टाइम है वाट अनके सिश्टम में जो चैप्टल यम है यह कंस अच्छर वेक्त करती है यह जो रहता है यह हमारा मीटर को को बताता है तो आपसो नंबर को स्अपने स्फिर प्रोडक्ट आप 003-05 यह न पर 5-35 वियुक्ट और प्रशेट करेक्ट हो जाएगा तो आपसो नंबर यहां पर कर दीजिए आपका परसेंटेज में बदल जाएगा अब देखिए यहां पर 45 नमर कोश्चन है विच मेटल कंटेंस आयरन आजे मेजर कंटेंट इनमें से किसदवत में सम प्रमुख समगरी के रूप में लोहा होता है तो आपको भी फेरस मेटल याद होगा कि फेरस मेटल में लोहा पाए जाता है श्यालिस नमर कोश्चन है विच मेकेनिकल प्रापारिटी आफे मेटल आफास रजिस्टू इलास्टिक डिफार्मेशन इन ने कटिंग टूल धात कूंसों यांत्रिक गूल एक काटने को उपकण में लुश्दार विरूपन के लिए प्रतिरोश परद भूमाने की लिए किया जाता है यह किया जाते है इनमार अगार स्टील कपर यो अब यहां अचलव पर ऑन तॉलिस में बटटा एंट इछ कोशन है What is called if a body passage only magnitude or size alone जिस वस्ट में परिमाड या साइज होता है उससे क्या कहते हैं तुसे कहते हैं स्केलर क्वांटिटी यानि की अधिसराइस कहते हैं और जिसमें परिमाड और दिसा दोनों होता है वह हमारा वेक्टर क्वांटिटी या सधिसराइस कहलाती है पचास नमबर कोशन है What is the value for specific heat of water तो पानी का जो specific यानि की विस्टिश तूस में होता है वह है एक होता है अब देखिए क्या हो नमबर कोशन है What is the boiling point of water in Fahrenheit स्केल फार नाट इसकेल में पानी का क्वाथनां के कितना होता है तो यह होता है दोसों बार है डिग्री फारेन हाइट फिप्टी टू नमबर का कोश्चन है calculate the amount of heat required to raise the temperature of 85.5 gram and sand from 20 degree to 35 degree Celsius specific heat of a sand equal to 0.1 20 degree Celsius 35 degree Celsius से तक 85.5 gram rate equal to 1.1 का ताप बढ़ाने के लिए आवस्थ्या की मात्रा की गढ़ना करें यह जब आएगा 128.25 जू लाएगा आप सो नमबर एक करेक्ट होगा तिरपन नमबर कोश्चन है which is the unit of current धारा की क्या है तो धारा जो होता है वो उसका मात्रक होता है एंपियर 54 नमबर कोश्चन है which is very good conductor सबसे अच्छा चालक कांसा है तो सबसे अच्छा चालक है हमारा कापर देखिए पच्पन नमबर कोश्चन वाट इस दा रिजिस्टेंस आफ एलेक्टरिक आइरान इस 220 वोल्ट और 500 वाट याद एक एलेक्टरिक आइरान की रेटिंग 220 वोल्ट और 500 वाट से तो इसका प्रत्रियोत कितना होगा तो यह होगा 96.8 हूं कि शपन नमबर कोश्चन है वाट इजिदा साइड आपके स्क्वाइर होज एरिया इस शिक्स तूफाइफ एमेम स्क्वाइर की भूजा क्या होगी जिसका चेत्रफल 625 है तो देखिए वर क चेत्रफल इक्वल्ट होता है भूजा स्क्वाइर तो वर्ग का दिया है जो चेत्रफल 625 उसको वर्गमूल निकालेंगे तो 25 है कि आप तो नमबर स्क्रेक्ट हो जाएगा कि अब यहां पर 57 नमबर कोशन है वाट इज दर पेरिमीटर आप इसके लनी ट्रेंगेल हैंगेंग साइड़ होटी एमेम टॉंटी एमेम और टॉंटी एट एमेम उस विसम भूज त्रिकौन का परिमाप क्या होगा जिसके भूजा की माप 40 एमेम है 20 एमेम है और 28 एमेम है आप सो नमबर सी यहां पर करेक्ट हो जाएगा फिप्टिट नमबर कोशन वाट इस दानेम आप फिक्स्ट और सपोर्टिंग पॉइंट आप लिवर लिवर के फिक्स एम सपोर्टिंग पॉइंट का नाम क्या है तो यह कालता हमारा फॉलक्रम नहीं कि आप सो नमबर भी कर जा कोशन है वाट इस वेलू आप धीटाइव सेटाइव तेटा एक्वल टू अंडरू त्री वाइटू होता है तौशन साथ आंसकामण अंडरूर टीवर टू होता है एक स्थान सेवी इंटर्व्व एक टीश्ट करने के अगला कदम होता है तो होता है आए पीर अडिव साथकार में जाएं अगला है बांसे नमबर कोश्चन विच वन इज नाट ए वावेल कौन सा स्वर नहीं है तो आपको भी पता होगा यह जो होते हैं यह हमारे स्वर होते हैं जो यह हमारा वावेल होता है तिरसेट नमबर कोश्चन है वर्ड डैट इज प्रोनाउंच्ड दा सेम एज एन डर वर्ड बट डिफ्रेंट इन मेनिंग इस काल्ड वैसा जो किसी दूसरे सब्द के समान होते हैं लेकिन अर्थ में भिन्न होते हैं उससे क्या कहा जाता है तो उससे कहा जाता है हमोफोंस च से काता साइबर क्राइम यानि कि अपराथ कहा जाता है अब आनके था नमबर कोश्चन है फार साइट डिस्टेंस विच नेटेवर्क टाइप सुड़ भी यूजट छोटी दूरी के लिए कि इस नेट रचकार का क्यों किया जाता है इसके लिए या लान यानिकी लोकल एरि यहां पर सही होगा अनुसर्थ हमबर कोश्चन है डेडिकेशन तू ए पटिकुलर किसी बिसेस कार के लिए समरपड को क्या कहा जाता इसे कहा जाता कमिटमेंट यहां तो मैसяться हैं इसी अनुसर्थ कोश्च यांवरेचशन को किसके रूप में वरुप किया गया है यह वरुप किया रूप में सत्ष्ग माना से इंबी अपर होगा कच्चे माल की खरीदारी मजदूरी और वेतन किराय बिजली आधी के भुखतान में निवेश किया गया पैसा किसके अंतरगत आता है तिया तो वर्किंग कैप्टल का रिशिल पुझी के अंतरगत आता है बाता नमबर कोशन है वाट अप्रोच इज यूज तो गेंस एक्सेस तू फारें मार्क फारें मार्केट एंड प्रमोटेड और अर्गनाइजेशन इंट्रेस्ट विजए इसी बाज आ रहा हूं तक पहुंच प्राप्त करने और संगठनों के हित को जल्दी बढ़ावा देन नमबर भी यहां पर करेक्ट होगा चाहता नमबर कोशन है विच वन आप देज डाकुमेंट इनाट एकसे टेवल फार फुल्फिल्मेंट आपके वाइसी नार्म के वाइसी माप दंडों को पूरा करने के लिए कौन सा दस्ताविस स्विकार नहीं है तो रहते हैं इंकम सर् एकट ऐसी डेसिवल से उपर जो होता है वह दुआनि पर दूसरान के अंतरगत आएगा चेताना नमबर कोशन है वाइब्रेशन एंड रेडियेशन कम अंडर कंपन और विक्रण के अंतरगत आता है देखे कंपन और विक्रण होता है यह फिजकल है जानिक सारे जोखिम के टाता है ज्तातर नमबर कोशन है अन्डर फैक्टरी एकट्डव कुट्रा वृकरस के लिएवर सब्सकीन नहीं होने चाहिए लिच यह प tariन और पालम इज कन फेयर लूस्ट यह पलूसल bliss प्रदूसक प्रदूसक जो एक करवन मोनो अक्साइड है सी यो टोटल नंबर आप पापलर क्वालिटी टूल्स आर लोग परी गुड़ वत्ता उपकरणों के कुल संख्या कितनी है तो वह है साथ असी नंबर कोस्टन है फिस फार्मूला इस करेक्ट टू कौन्टिफाई दा क्वालिटी कौन सब्सक्राइब अगर आप लोग सेकंडर का पेपर देखने चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्रिक्शन बाक्स में देती है प्लेलिस्ट का आप वहाँ से सेकेंडियर का भी देख सकते हैं लेंगे नेस्ट वीडियो में थैंक्यू